आज BTS को पिक्चर्स देख कर पेंटिंग बनानी होगी तो आए चलिए देखते ही कौन है सिकंदर का मुकंदर मैं अमत नम्हे की मुकंदर का सिकंदर मैं बच्चो वाले काम नहीं करूँगा देख तुझे करना तो पड़ेगा ही मैं तफ़ल तायारी में हूँ मैं बाहर कब से रेट कर रहा था तो तुम सारे लोग यहां पर हो ये एक नमबर का खूचो राम ओह मेरी पैन हिल नहीं रही है पता नहीं क्या बनेगा सूच रहा हूँ कि कुछ अच्छा ही बने बन गया देखो लग ज़रा दिखाओ ये क्या ये तो कुछ बेर बकलियों जैसा है जरा दियान से देखो अया जिमीन ये तो तेरे जैसा दिख रहा है क्या मेरी जिसा पर ये तो बन गर लग रहा है जरा देखो इस किया के बहुत ही ज़्यदा चोटी है जबकि मेरी तो बहुत ही स्याद़ पड़ी है इस फोटो में इसने जो हरकत की है ना जीब निकालने की वो तुमें कभी नहीं करता और कहता है कि ये मेरे जिसा है तेरे जिसा तो लग रहा है अब छोड़ो भी इस बात को क्या जिमिन क्या बंदर अब मेरी बारी है तो मुझे ड्रॉ करने दो शिगी बेटा अच्छे से करियो आंकल मैं अच्छा ही करूंगा पता नहीं क्यों मुझे अंदर से इसा लग रहा है कि तो जो बनेगा न वो भद्दा ही होगा रुख जरा तो देख मेरे मस्टरपीस को लव सरा दिखा देखो अखिर ये है क्या तुम जैसे अनपड़ गवार को टेकनोलोजी के बारे में क्या खबर होगी कि है क्या कहा टेकनोलोजी पर ये तो वो बोल से खिलने वाला खिलोना है ए कुकी तुम एच्छा कहा थाना मेंने किए एक मस्टरपीस है क्या तुम इसे मस्टरपीस कह रहे हो मेरे मस्टरपीस की प्रिसती तुमने कुछ खास नहीं किया अरे ये तुम अंगरदरा का एलियन है हे तुम सभी लोग अगर तुमारा हो गया हो ना तो क्या मेरी बारी बस दूसरों के मामले में टांगडा जा रहता है अभी मेरी बारी चल रही थी ना तो बीच में क्यों मेरी बारी मेरी बारी कब आएगी है सब बोल रहा है शुगी तुम जीमिन से बड़े हो हाँ मैं जिमिन से बड़ा हूँ तो क्या मैं मर जाओ मेरी कोई फिलिंग नहीं है दूसरों की डायलोग चिपकाना बन कर ये शुगी मेरी करफ देखकर क्यों बोड रहा है मेरा फोकस मेरी ड्रोइंग करने में नहीं चाह रहा मेरी ड्रोइंग हो गई है देखो सभी लोग मैंने क्या बनाया है हाँ इस पक्षी के दो चार पेर है ये कौन सा जानवर बना दिया तुमने लाउत चिमिन जरह मुझे दिखाओ तो सरे इस ड्रोइंग को देखू इसकी चोच है पर इसकी चार पेर है ये है क्या ये तो एंटीकर है जीडियो को खाने वाला पशू गलत ये तो प्लूटोग्रम में पाए जाने वाले चल दानों चैसा दिखता है अरे नहीं मैं कहया हूँ न ये कोई अलगी ज़ानवर है मुझे इसा लगता है कि चिमिन ने ना एक नए नसल की खोच की है ये शुगी इतना क्यों बोर रहा है हमें इसे लेप में दिखाने जाना चैहिए कोई सरूरत नहीं है क्योंकि ये चल दानों है अब ये कहां से टपक गया तुम दोनों अपनी बख्वास करना बंद करो और दूसरों की बार याने दो पर मैं तो सची कह रहा था जल दानों तो ऐसा ही दिखता है जिनू बाते करना बंकर क्योंकि आगे तेही वारी है जलहट छे फुटिये मैं नहीं खेलने वाला ऐसा कहना कि तुझे ड्रोइन नहीं आती ये बात तो ये कभी नहीं बोलेगा कि इसे ड्रोइन नहीं आती बता है मुझे तू मुझे सिखा मत कि उसकी जगे पर फिर से एक बार मैं ड्रोइन कर सकता हूँ वो तो चलाते हैं क्यों मुझे एक मुका नहीं मिलेगा खिमिन बेटा जरा उपर देखो किस बेवडे ने कहा कि मुझे ड्रोइंग करना नहीं आता अब देखो तुम लोग मैं इस स्टर्टेजी को गलत हांकने की कोशिश की है तुम लोगोंने जब तुम लोग मेरी ड्रोइंग देखो हूए ने तो आखे फट ठाएगी देखो तुम सभी लोग हाहाहा देखा बताओ यहे क्या इस ड्रोइंग में तो एक इंसान पेर कु मार रहा है यह कैसे ड्रोइंग बनाई है तुम ने लगता है तुमने स्पाइडर में नहीं देखी हाँ देखी है यह तो बैट मैं की मूईी का सीन लग रहा है कि तो इसा लगता है कि नर्सरी में पढ़ने वाले बच्ची ने ये ड्रोइंग मिनाई है और जीनो तुसों मैं स्पाइडर मैं का बहुत ही बड़ा वाला फैन हूँ तो मैं क्या करू अब? क्या मैं तुझे स्पाइडर मैं लगता हूँ? सपने में भी नहीं इससे अच्छा तो मैं मर जाना बतन करूँगा इन पे वकूफो को कौन समझे कि मैं स्पाइडर मैं हूँ और जीनो आज राथ हम स्पाइडर मैं मुवी देखने के लिए चाहेंगे ठीक है? है क्या सच में? है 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 आयम की मज़ग को इसने सच में दिल पर ले लिया भी सरे रुको अभी अभी क्या हुआ कोई मुझे बताएगा? पहली बात तो यह है कि मुवी देखने के लिए तेरे पास पैसर नहीं है ऐसी बात नहीं है तास से है मेरे पास पर मैं हाँ पर क्या? पैसर तो यह से मेरे पास भी नहीं है मेरे पास बहुत सार है चलो आज रच चलते है ओ मुझे नहीं आना मुझे सूना है चप रहो चुगी I am drawing कर रहा है उसके काम में उसका focus नहीं लग पा रहा है तुम्हारे कारण यह बस हो गया मैंने कितनों बढ़ियों बनाया जर देखो यह क्या है? अ जर रुको यह तो सिंचेन भी बना लेता है इसमें कोई बड़ी बात ली है कदे कहीं के बंद रखना अपना मुः यह कौन सा करिश्मा है? मुझे पता है करिश्मा तन्ना या करिश्मा कपूर हाँ मुझे यादा गया जब मैं 5 साल का जिमिन 5 साल तब मैंने ये ड्रोइंग बनाई थी क्या ये डायलोग तो परशिंजन नोहरा को होना चाहिए न बस अब बहुत हो गया चुप करो तुम सारे लोग अगर मुझे एक शब्द भी निकाला अगर निकालेंगे तो क्या कर लेगा हाँ शुगी दम है तो रोक ले वो मुवी तुमने के नहीं देखी पागल जीनू वो डायलोग तो ऐसा है कि मास दम है तो रोक ले तब से मैं ली चुप बेढ़ा था अब देखो मैं अपनी ड्रोइंग में टाइगर बनाने वाला हूँ क्यों करना है जल्दी काल टाइम नहीं है मेरे पास तो यहाँ पर बेठा क्यों है चला क्यों नहीं चाता बस तुम्हें ड्रोइंग देख फिर तो तो तेरे एलियन पी किसी काम के नहीं रहेंगे बन गई यह क्या मेरे क्यूट बेबी टाइगर देखो तमसे भी लोग मैंने कितना अच्छा बनाया है लाव तो सरा यह क्यों मुझे शुकी की तरह क्यों लग रहा है यह क्या यह टाइगर को बनाने चला था पर इसने तो बिल्ली के बना डाली क्या बिल्ली क्या मैंने एक बिल्ली बनाई है इसने कहा कि वो मेरी तरह दिख रहा है हाँ क्या ये एक बिल्ली है एक मेर्जरर को देखो मैं उस गंदी बिल्ली जैसे नहीं दिखता हूँ मैं तो काफी ज्यादा हैंसम हूँ क्या कहा गंदी बिली मेरी बिली को इसने गंदी कहा बिली तो काफी क्यूट है गंदी बिली हैंशम शुगी वही तो कहा ये बिली तो काफी स्यादा क्यूट है क्यूरे शुगी मिर्ची लगी ये कोई बिली नहीं है ये तो प्रिछ्वी में पाए जानी वाली cat है ये जीनू पागल क्या तुम मेरा यकीन नहीं कर रहे हो बस जोबी हो मैं उस बिली से तो ज्यादा handsome ही हूँ समझे येकीन मानों में सच कह रहा हूँ कि ये प्रिछ्वी में पाए जानी वाली cat है जिनू तो चुप रहे न आब जिनू चुप हो जा आज कलगी इनू जोआन सच सुनके ही उल्डी कर देते हैं बस हो गया चल दी करो टाइम नहीं है हमारे पास इस होबी को तो कहीं ठीकाने लगाना पड़ेगा ज़र देखो बहुत ही अच्छा बना है ये ये क्या लड़कियों की हैर्पिन है ये तो खर्गोश है खर्गोश कबसे हैर्पिन जैसे दिखने लगे हां ज़र सुनो ये खर्गोश ही है ये मैंने बनी बनाया है ये क्या कोई तो कुछ भी बनाये जा रहा है मेरे ड्रोइंग तो किसी ने भी नहीं सरा ही सब लोगों की ड्रोइंग अब कम्प्लीट हो गई है तो अब हमें कर जाना चाहिए ए जरा सुनो स्पाइडर मैन मुवी जिमीन हमें दिखने वाला थना उसका क्या हुआ देखो जरा ऐसा नहीं हो सकता मुझे मन था कि मैं स्पाइडर मैन वाली मुवी देखू क्या जिमीन ने हमें दोका दिया जिमीन के गाड़ी के नीचे कुछ तो छुपा है मैं उसे जरूर ढूंद लूँगा एक बार गाड़ी के अंदर भी जरत चत करने दो पता नहीं कुछ पैसे मिल जाए और लोगों को क्या लगता है कि मैं मेरे पैसे अपनी गाड़ी में चुपाऊंगा वैल यह सही बात है क्योंकि मैंने अपनी गाड़ी के डिक्की में ते जूरी में पैसे बंद करके रखे थे